हेलो दोस्तों, अगर आप PPF के अंदर पैसा जमा करवाते हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऐसे पाँच रूल चेंज किए हैं जिसको आपको पता होना चाहिए। तो आशीष जी, सबसे पहले तो आप ये बताएँ कि ये जो पाँच रूल्स हैं जिसकी नॉलेज के अभाव में काफ़ी परेशानी होती है, वो क्या हैं?
आपके PPF में एक्सपीरियंस को अच्छा करने के लिए Vinay ji government of India ने पाँच नए रूल नोटिफाई किए हैं, जो कि सबके लिए एप्लीकेबल होंगे, चाहे आपका ओल्ड अकाउंट है, नया अकाउंट है। हालाँकि एक रूल मुझे खुद पसंद नहीं आया है, जो कि पहले काफी अच्छे तरीके से चल रहा था, तो वो रूल भी डिस्कस करेंगे कि उसकी वजह से आपको क्या परेशानी भी हो सकती है। तो एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है कि मेरा पैसा PPF में कितना सिक्योर है, तो बताना चाहूंगा हंड्रेड परसेंट पैसा सिक्योर है, आपको परेशानी की जरूरत नहीं है। Bank में खोलें, पोस्ट ऑफिस में खोलें, पूरी सुरक्षा मिलेगी आपको, तो घबराने की जरूरत नहीं है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले रूल की Vinay ji, number of contribution, इसको दोबारा से रिड्यूस कर दिया गया है, जो मुझे पर्सनली अच्छा नहीं लगता है विनय जी। मैं खुश था जब इस रूल में चेंज करके इसको अनलिमिटेड कर दिया गया था, आप कितनी भी बार अपने PPF अकाउंट में पैसा जमा करवाएं, कोई लिमिटेशन नहीं थी, पर उसको हटा दिया गया है। अब आप महीने में सिर्फ एक बार अपना पैसा PPF में जमा करवा सकते हैं, और साल की अगर हम बात करें तो बारह कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं विनय जी। तो वो फ्लेक्सिबिलिटी जो थी आपकी हटा दी गई है, पर एक फ्लेक्सिबिलिटी अभी भी रखी गई है, जब भी आप पैसा जमा करवाएंगे तो आप पांच सौ रुपए से लेके डेढ़ लाख तक, इसके बीच में कितना भी पैसा जमा करवा सकते हैं। जरूरी नहीं है कि हर बार आपको सेम पैसा जमा करवाना है, पर टोटल लिमिट आपकी साल की डेढ़ लाख रुपए रखी गई है। इसके अलावा आप मल्टीपल पचास रुपए के मल्टीपल में आप पैसा जमा करवा पाएंगे और डेढ़ लाख तक की आपकी लिमिट है। क्विकली दूसरा रूल की अगर हम बात करें, लोन रेट रिड्यूस किए गए हैं विनय जी, काफी अच्छा किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कि अगर आप अपना लोन लेते हैं PPF से विनय जी, तो उस केस में आपको एक परसेंट अब इंटरेस्ट रेट देना होगा विनय जी, जो पहले दो परसेंट हुआ करता था। तो ये आपके लिए बेनिफिट हो जाएगा विनय जी, PPF अकाउंट से लोन लेना आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। दूसरा बताना चाहूंगा, तीन साल के लिए आपको लोन मिलता है, और सबसे अच्छी बात यह है अगर आप लोन लेते हैं तो जिस दिन आप लोन लेते हैं जो इंटरेस्ट रेट आपका सेट होता है वो फिक्स हो जाता है तीन साल के लिए। अब इंटरेस्ट रेट ऊपर जाए, आपको इंटरेस्ट रेट बढ़ने का बढ़ने का कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। हालांकि जैसे अब इंटरेस्ट रेट ऊपर जाने शुरू होंगे तो आपको इंटरेस्ट रेट तो ज्यादा मिलेगा, पर तीन साल का जो आप लोन लेंगे वो आपको फिक्स मिलेगा, जो अभी सेवन पॉइंट वन चल रहा है तो एट पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से आपको लोन मिल पाएगा PPF में। यहाँ पर जो लिमिट रखी गई है लोन लेने की, वो रखी गई है दो साल पहले, जिस दिन भी आप लोन ले रहे हैं विनय जी, उस दिन से दो साल पहले जो भी पैसे आ, आपके अकाउंट में है उसका पच्चीस परसेंट का ही आप लोन ले पाएंगे। तीन साल का ध्यान रखें, तीन साल की आपकी लोन है, और अगर आप ईएमआई नहीं दे पाते हैं या तीन साल में लोन नहीं चुका पाते हैं तो आपका इंटरेस्ट रेट काफी ज्यादा बढ़ पा जाता है, जो कि आपको बड़ी परेशानी होगी। इसलिए टाइम पे आप अपनी ईएमआई चुकाएं और लोन चुकाएं विनय जी। तीसरे नंबर की जो चेंजेस है वो एक्सटेंशन और PPF ओपन करने के लिए चेंजेस हैं। अब PPF अकाउंट को अगर आपको ओपन करवाना है तो उस केस में आपको फॉर्म वन फिल करना होगा। उस फॉर्म में जो आसान कर दिया गया, आप आसानी से उस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तो आपके ओपनिंग के एक्सपीरियंस को आसान बनाने के लिए फॉर्म वन नोटिफाई किया गया। और वहीं अगर आपके पंद्रह साल पूरे हो जाते हैं तो उस केस में आप कितनी भी बार अपने अकाउंट को एक्सटेंड कर सकते हैं। उसके लिए अब आपको फॉर्म फोर सबमिट करना होगा, जो पहले आप फॉर्म एस भरते थे। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है कि जब आप एक्सटेंड करेंगे तो उस केस में चाहें तो नया कंट्रीब्यूशन ना करें, जो पैसा आपका आपको टैक्स फ्री इंटरेस्ट जनरेट करता रहेगा। तो ये एक आपका थर्ड नंबर का चेंजेस है विनय जी। फोर्थ बात करें, अब आप एक्सटेंड कर पाएंगे विदाउट एनी कंट्रीब्यूशन, जैसा मैंने आपको बात करी, जो आपको नए फॉर्म में सुविधा मिलेगी। अब आप अपना अकाउंट बिना किसी कंट्रीब्यूशन के एक्सटेंड कर सकते हैं और अपने इंटरेस्ट को देख सकते हैं बढ़ते हुए टैक्स फ्री जो आपको मिलेगा। लास्ट में विनय जी क्विकली बताना चाहूंगा, प्री क्लोजर के रूल यहाँ पर थोड़े चेंज किए गए हैं। PPF को प्री क्लोजर अगर आपको करवाना है तो उस केस में एनआरआई का तो हम सब जानते हैं, अगर आपका स्टेटस एनआरआई हो जाता है, विदेश चले जाते हैं, तो उस केस में आप इमीडिएटली अपनी पासपोर्ट की या जो भी आपका वीजा है उसकी कॉपी देंगे, तो उस केस में आपको जो अकाउंट है वो क्लोज हो जाएगा, एक परसेंट की पेनल्टी लगेगी। चेंजेस जो किए गए हैं वो किए गए अगर आप बीस लाख से ज्यादा अपना PPF अकाउंट से विड्रॉ करते हैं और अगर आपने पिछले तीन साल में कोई रिटर्न फाइल नहीं किया है तो आपको टीडीएस कट जाएगा विनय जी। तो ध्यान रखें, अब आपका टीडीएस भी PPF के थ्रू कट जाएगा अगर 20 लाख से ज्यादा, और अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया तो ध्यान रखें ये नया रूल नोटिफाई किया गया ताकि ये एक बड़ा अमाउंट जो आपके अकाउंट में आया, हाई वैल्यू ट्रांजेक्शन जिसको कहा जाता है, उसको आप अपने रिटर्न में दिखाएं जब भी आप रिटर्न फाइल करें। और टीडीएस को क्लेम करने के लिए तो आप आईटीआर फाइल करेंगे ही, इसी के लिए ऐसा रूल नोटिफाई किया गया है। उसके अलावा प्री क्लोजर के रूल जो पहले से ही एप्लीकेबल थे Vinay ji, life threatening diseases के केस में अकाउंट होल्डर के या उसकी स्पाउस की, अगर हम पति पत्नी की बात करें या डिपेंडेंट चिल्ड्रन की बात करें, उस केस में आप अपना पैसा जो निकलवा सकते हैं PPF से। और हायर एजुकेशन के लिए अगर बच्चों की जरूरत है पैसे की तो उस केस में भी आप पैसा अपना PPF के थ्रू निकलवा सकते हैं। यहाँ पर जब भी आप पैसा निकलवाएंगे तो आपको इंटरेस्ट पे एक परसेंट का लॉस होगा। एक परसेंट आपको जो भी इंटरेस्ट रेट आपका जो टेन्योर में आपको मिला है उसमें से एक परसेंट काट लिया जाएगा। सारा पैसा विद एक परसेंट काटने के बाद जो पैसा होगा आपको मिल जाएगा, ताकि इमरजेंसी में आपको पैसा मिल पाए विनय जी। तो ये कुछ पांच नए रूल नोटिफाई किए गए थे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पर इस चैनल पे आपको टैक्स से रिलेटेड, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, पोस्ट ऑफिस की स्कीम से रिलेटेड, इसके अलावा गोल्ड वीकली वीडियो हमारा रहता है, उससे रिलेटेड प्रेडिक्शंस आपको मिलती रहती हैं, FD के रेट मिलते रहते हैं। बताना चाहूंगा फाइनेंशियल से रिलेटेड आपकी सारी समस्याओं का समाधान इस चैनल पे मिलेगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज का वीडियो हम यही खत्म करते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।